Hello dear students, welcome back to our platform Jk Study. तो आज की इस वीडियो में यहाँ पे हम बात करने वाले हैं jkp border battalion crash course के साइंस सेक्शन के बारे में। और आज की हमारी क्लास जो है वो क्लास नंबर फिफ्थ रहने वाली है। तो इससे पहले जो है वो हमने फोर क्लासेस को यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे कवर कर लिया हुआ है। तो अगर अभी तक आपने वो क्लासेस यहाँ पे नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इजली इन फोर क्लासेस को भी देख सकते हैं। तो आज की क्लास में जो हम करने वाले हैं कवर, वो हमारा रहेगा यहाँ पे केमिस्ट्री का। जितने भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स रहते हैं उन सभी को हम इस आज के इस पार्ट में कवर करेंगे और जो पार्ट्स यहाँ पे बच जाएँगे उन पार्ट्स को हम यहाँ पे नेक्स्ट अपनी सिक्स्थ क्लास में जो है वो कवर कर लेंगे। तो आप यहाँ पे अपना पेशेंस बनाए रखें। आपके एग्ज़ाम से पहले पहले जितना भी इंपॉर्टेंट साइंस सेक्शन है वो सब आपको यहाँ पे हम कवर करवा देंगे। तो चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं हम आज की वीडियो को। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले बात करता है बॉइलिंग पॉइंट के बारे में। तो बॉइलिंग पॉइंट कहता है यहाँ पे decreases at high altitudes and increase inside pressure cooker. तो जो यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट होता है वो डिक्रीजेस होता है हाई एल्टीट्यूड पे और यहाँ पे प्रेशर कुकर के अंदर जो है वो इंक्रीज़ कर जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए। कई बार जो है ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे आपके एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इवेपोरेशन की। तो इवेपोरेशन में यहाँ पे कन्वर्शन होती है लिक्विड की फ्रॉम सरफेस इनटू वेपर्स। तो जो लिक्विड है वो यहाँ पे वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है फ्रॉम द सरफेस से। तो ये आपको पता होना चाहिए कि इवेपोरेशन क्या होता है और बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, तो नेक्स्ट हमारा रहेगा सॉलिड्स के बारे में। तो इनको आपको यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है जे, इसको आपको कैसे याद रखना है और कैसे आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपको चार एग्जाम्पल दी जाती है, उन चार एग्जाम्पल में से आपको पूछा जाता है कि ये यहाँ पे कौन सा सॉलिड्स है। तो इस तरह से आपको उसमें बताना होता है। तो आपको याद रखना है कि ये जो डिफरेंट सॉलिड्स हैं ये यहाँ पे कौन-कौन से हैं। तो जैसे फर्स्ट हम बात करते हैं आयनिक सॉलिड की, तो इसके अंदर यहाँ पे हमारा आता है सोडियम क्लोराइड, ये आपको पता होना चाहिए। अगर हम बात करते हैं कोवलेंट सॉलिड की, इसके अंदर आता है डायमंड एंड ग्राफाइट। फिर अगर हम बात करते हैं मॉलिक्यूलर सॉलिड की, उसके अंदर यहाँ पे आता है ड्राई आइस। फिर हमारा यहाँ पे मेटालिक सॉलिड है और उसके अंदर आएगा गोल्ड, सिल्वर एंड कॉपर। तो इन चारों को आपको याद रखना है और आपको ये यहाँ पे इसका डिफरेंस पता होना चाहिए कि कौन सा सॉलिड जो है वो किसके अंदर यहाँ पे आ रहा है। तो इन सभी को आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ पे जितने भी हैं चार टाइप्स के, ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट की हम बात करते हैं, तो नेक्स्ट हम बढ़ते हैं अपने, तो नेक्स्ट यहाँ पे कहता है बॉयल्स लॉ। तो बॉयल्स लॉ में आपको इस तरह से पूछा जाता है क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट को बॉयल्स लॉ और चार्ल्स लॉ का पता ही होता है। तो उसमें आपको इस तरह से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि उसमें कौन सी क्वांटिटी जो है वो कांस्टेंट रहती है। तो बॉयल्स लॉ में जो क्वांटिटी कांस्टेंट रहती है वो होती है टेम्परेचर। इस तरह से आपको चार्ल्स लॉ के बारे में पता होना चाहिए। तो चार्ल्स लॉ में कौन सी क्वांटिटी कांस्टेंट रहती है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एटम्स की। तो एटम्स में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं, न्यूट्रॉन्स होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। कई बार जे भी एग्जाम में पूछ लेता है। तो ये सभी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो हमने पढ़ी होती हैं लेकिन हमको यहाँ पे भूल चुकी होती हैं। इस तरह से आपको इसको एक बार याद करके रिफ़्रेश हो जाएगा आपके दिमाग में कि इस ये पूरी चीज़ें हैं ये यहाँ पे कैसे वर्क करती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रोटॉन्स की। तो प्रोटॉन्स जो है वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं और प्रोटॉन्स को डिस्कवर किया था ई गोल्ड ने, ये आपको पता होना चाहिए। फिर न्यूट्रॉन्स की हम बात करते हैं तो न्यूट्रॉन्स जो है वो न्यूट्रल होते हैं, यानी इसमें कोई चार्ज यहाँ पे नहीं होता और इसको यहाँ पे डिस्कवर किया था चैडविक ने, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स। तो इलेक्ट्रॉन्स में कहता है कि वो यहाँ पे नेगेटिवली चार्ज होते हैं और इनको डिस्कवर किया था जे जे थॉम्सन ने, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं एटॉमिक नंबर की। तो एटॉमिक नंबर जो है वो किसके बराबर होता है, तो वो यहाँ पे होता है number of sum of proton plus sum of electron. तो ये आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। और काफ़ी बार यहाँ पे आपको कई एलिमेंट्स यहाँ पे दिए जाते हैं और उनका एटॉमिक नंबर फाइंड आउट करने को कहा जाता है। तो ये आपको हर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपके एलिमेंट्स हैं उन सब के एटॉमिक नंबर पता होने चाहिए। और वो आपको यहाँ पे ट्रिक से भी याद कर लेने हैं क्योंकि कई बार आपके एग्जाम में वो भी पूछ लेता है। फिर अगर हम मास नंबर की बात करते हैं तो मास नंबर बराबर होता है sum of proton plus sum of neutron. तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो जितने भी ये छोटे छोटे फैक्ट्स हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं और ये आपके एग्ज़ाम में, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है वो उतना हाई लेवल का नहीं है, तो इस तरह से ये छोटे फैक्ट्स ही आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं आइसोटोप्स की। तो आइसोटोप्स यहाँ पे कहता है same atomic number but different mass number. तो आपसे कई बार पूछा जाता है कि जो आइसोटोप्स हैं वो या उसमें क्या सेम रहता है और क्या डिफरेंट चीज़ रहती है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि उसमें जो एटॉमिक नंबर है वो सेम होता है और डिफरेंट मास नंबर जो होते हैं वो एलिमेंट्स यहाँ पे आइसोटोप्स के अंदर आते हैं। अगर हम आइसोबार्स की बात करें तो उसमें यहाँ पे सेम मास नंबर रहता है बट डिफरेंट एटॉमिक नंबर रहता है। तो जैसे यहाँ पे आप इसमें डिफरेंस दे सकते हैं आइसोटोप्स और आइसोबार्स में, और यही डिफरेंस आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो नेक्स्ट जे भी यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए फैक्ट आया है। तो इसमें आपको फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज के बारे में पता होना चाहिए और जो आपको याद रखना है, क्योंकि इसमें आपको चार एग्जांपल्स दी जाती हैं और उसमें से आपको पूछा जाता है कि जहाँ जहाँ इसमें आपको बताइए कि फिजिकल चेंज इसमें से कौन सा हो रहा है या फिर केमिकल चेंज कौन सा हो रहा है। तो फिजिकल चेंज में जो होता है उसमें आप देख सकते हैं बॉइलिंग आती है, क्रिस्टलाइजेशन आती है, वेपराइजेशन आती है और मेल्टिंग आती है। तो इन चारों में जो भी प्रोसेस हो रही हो, जो भी चेंज आ रहा हो वो फिजिकली चेंज आता है।
केमिकल चेंज की हम बात करते हैं तो इसमें हमारी आ जाती है photosynthesis, digestion, ripening of fruits and burning of paper. तो ये आपको पता होना चाहिए कि फिजिकल चेंज में कौन कौन सी यहाँ पे एग्जांपल्स रहती हैं और केमिकल चेंज में कौन कौन सी एग्जांपल्स रहती हैं। तो इस तरह से आपको एग्जाम में यहाँ पे पूछा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो नेक्स्ट आपको पता होना चाहिए ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के बारे में कि ऑक्सीडेशन में क्या होता है। तो ऑक्सीडेशन में ऑक्सीजन की एडिशन होती है और यहाँ पे हाइड्रोजन की जो है वो यहाँ पे रिमूवल होता है। तो इसमें ऑक्सीडेशन में हाइड्रोजन रिमूव हो जाता है और ऑक्सीजन की यहाँ पे एडिशन हो जाती है, ये आपको पता होना चाहिए। रिडक्शन में होता है यहाँ पे एडिशन ऑफ हाइड्रोजन होती है और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास है एसिड्स के बारे में। तो एसिड के बारे में क्या कहता है, तो एसिड यहाँ पे जो करता है वो यहाँ पे लिटमस पेपर को ब्लू में से रेड में शिफ्ट कर देता है। ये फैक्ट काफ़ी बार आपके एग्जाम में पूछा गया है लिटमस पेपर के रिगार्डिंग। तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो एसिड होता है उसमें जो लिटमस है वो ब्लू कलर को रेड कलर में बदल देता है। उसका एसिड्स के जो टेस्ट होता है वो सोर टेस्ट होता है, ये भी आपको आपको एग्जाम में पूछा जाता है। स्ट्रॉन्ग एसिड की हम बात करते हैं तो स्ट्रॉन्ग एसिड में आपके आ जाते हैं H C L, H two S O four आएगा यहाँ पे, एच एस ओ की जगह यहाँ पे H two S O four आएगा। ये आपका आता है स्ट्रॉन्ग एसिड्स के अंदर। तो इसमें आपको चार एसिड दिए जाते हैं, उसमें से पूछा जाता है कि आपको बताओ कि इसमें से स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है या फिर स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा है। अगर आपको इसकी एग्जांपल्स पता नहीं होंगी तो उसमें आप यहाँ पे डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाओगे। तो एच एच सी एल आपके लिए हो गया, H two S O four हो गया, नाइट्रिक एसिड हो गया, ये सभी यहाँ पे आते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड्स के अंदर। वीक एसिड्स की हम बात करते हैं तो वीक एसिड्स में आपके आते हैं कार्बोनिक एसिड्स, फॉस्फोरिक एसिड और फॉर्मिक फॉर्मिक एसिड और एसिटिक एसिड। तो ये आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कि स्ट्रॉन्ग एसिड्स कौन से होते हैं और वीक एसिड्स कौन से होते हैं और एसिड्स जो है वो किसको किस में चेंज करता है और उसका टेस्ट यहाँ पे कैसा रहता है। तो ये आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास है बेस के बारे में। तो बेस के में यहाँ पे क्या करता है वो रेड लिटमस को चेंज कर देता है ब्लू में, जी आपको पता होना चाहिए। और स्ट्रॉन्ग बेसिस की अगर हम बात करते हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो हैं वो स्ट्रॉन्ग बेस के अंदर आते हैं। और वीक बेस की अगर हम बात करते हैं तो उसमें हमारा आता है एमोनियम हाइड्रोक्साइड। तो जी आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा है, वीक बेस कौन सा है और बेस यहाँ पे बेसिस जो होते हैं वो क्या करते हैं। तो ये सभी फैक्ट्स हैं यहाँ पे केमिस्ट्री के अंदर आपके जो भी आते हैं, ये सभी बेसिक फैक्ट्स हैं। ये हमने यहाँ पे काफ़ी बार पढ़े भी होंगे लेकिन हमें भूल जाते हैं। तो इसकी आपको पीडीएफ यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ से आकर भी आप इसको बार बार रिवाइज़ कर सकते हैं। इन्हीं के बेस्ड के ऊपर हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी लिख रहे हैं, उनको हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है और क्वेश्चन क्या कहता है, तो क्वेश्चन कहता है which of the inert gases can form compounds. तो आपको बताना है कि वो कौन सी इनर्ट गैसेस हैं जो कंपाउंड्स बनाती हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है हीलियम, ऑप्शन नंबर टू है जीनॉन, ऑप्शन नंबर थ्री है क्रिप्टॉन और ऑप्शन नंबर फोर है आर्गन। तो इन चारों में से आपको बताना है कि वो कौन से इनर्ट गैसेस हैं जो यहाँ पे कंपाउंड्स को की फॉर्मेशन करती है। तो इसका जो राइट ऑप्शन हमारा रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर टू जीनॉन। तो जीनॉन यहाँ पे एक ऐसी इनर्ट गैसेस है जो कंपाउंड्स की फॉर्मेशन करती है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है how many periods and groups in modern periodic table. तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अंदर कितने पीरियड्स एंड ग्रुप्स हैं, वो आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है seven and eighteen, option number two है eight and seven, option number three है seven and seven and option number four है एट एंड एट। तो इन चारों में से आपको बताना है कि पीरियड्स एंड ग्रुप्स कितने होते हैं मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। और ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे कहता है seven periods and eighteen groups in modern periodic table. तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको पता होना चाहिए कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो है वो किसने तैयार किया, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the metal occurs in a free state. तो आपको बताना है कि वो कौन सी मेटल है जो अक्कर करती है फ्री स्टेट में। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है कॉपर, ऑप्शन नंबर टू है आयरन, ऑप्शन नंबर थ्री है जिंक और ऑप्शन नंबर फोर है लेड। तो इन चारों में से आपको बताना है कि वो कौन सी मेटल है जो अक्कर करती है फ्री स्टेट में। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर फोर लेड। तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the gas used in the manufacture of Banaspati ghee. तो यहाँ पे वनस्पति घी को बनाने के लिए कौन सी गैस की जाती, यूज़ की जाती है वो आपको बताना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर टू है carbon dioxide, option number three है हाइड्रोजन और ऑप्शन नंबर फोर है नाइट्रोजन। तो इन चारों में से आपको बताना है कि वो कौन सी गैस है जिसको हम यूज़ करते हैं वनस्पति घी की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर थ्री हाइड्रोजन। तो ये आपको पता होना चाहिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कहता है मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ गोबर गैस। आपको बताना है कि गोबर गैस का मेजर कॉन्स्टिट्यूट यहाँ पे क्या रहता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है carbon dioxide, option number two है मीथेन, ऑप्शन नंबर थ्री है बुटेन, ऑप्शन नंबर फोर है आइसोबुटेन। तो इन चारों में से आपको बताना है कि मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट गोबर गैस का क्या रहता है। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर टू मीथेन। तो मीथेन जो है वो मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट रहता है। इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो एलपीजी गैस रहती है उसमें कौन सा मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट होना चाहिए, तो वो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो ये थे आज के हमारे यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जिनको हमने कवर किया अपनी फिफ्थ क्लास के अंदर। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे सिक्स्थ क्लास भी हम जल्दी ही लेकर आएंगे, जिसमें हम यहाँ पे केमिस्ट्री के जितने भी बच्चे यहाँ पे को इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको कवर कर लेंगे। और फिर जब हमारे यहाँ पे सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कवर हो जाएंगे, फिर यहाँ पे हमारे पास जितने दिन बचेंगे उसमें हम एमसीक्यूज़ को कवर कर लेंगे।
तो अगर अभी तक आपने यहाँ पे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप यहाँ पे अगली क्लासेस को जल्दी से जल्दी देखना चाहते हैं, क्योंकि आप लोग यहाँ पे हमें सपोर्ट नहीं कर रहे, इस वजह से हम डिमोटिवेट फील करते हैं और आपके यहाँ पे वीडियो जो है वो लेट अपलोड हो रही हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे अपना सपोर्ट बनाए रखें। जो कैंडिडेट्स यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आपका यहाँ पे जो मैथ और रीजनिंग का सिलेबस है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो अब यहाँ पे हम जीके और करंट अफेयर्स के बचे हुए टॉपिक्स के साथ साथ साइंस को भी हम कवर कर लेंगे। तो फिलहाल इस पार्ट में इतना ही, मिलेंगे अभी आपको हम नेक्स्ट पार्ट में।